हाय एवरीवन, अगर आप एक प्रो developer बनना चाहते हैं और बग्स को चुटकियों में ऐसे फाइंड करना सीखना चाहते हैं तो आपको devtools यूज़ करना आना चाहिए। ठीक, devtools को अच्छे से समझना आना चाहिए। devtools में क्या क्या सेटिंग्स होती हैं, क्या क्या टैब्स होते हैं। तो इस वीडियो में हम वही करेंगे, devtools को मास्टर करेंगे और सीखेंगे कैसे हमारा कोड काम कर रहा है, कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है, कैसे कहाँ पे एरर कैच करनी है, सब कुछ हम लोग इस वीडियो में स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया है। ये बहुत ही सिंपल सा प्रोजेक्ट है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस एक एच वन टैग मैंने रखा है एच टी एम एल के अंदर और एक इनपुट और एक सबमिट बटन, बस इतना सा रखा है। ठीक, और उसके साथ साथ यहाँ पर मैंने तीन javascript फाइल कनेक्ट करी है। मैं javascript फाइल्स को भी दिखा देता हूँ। जो मेरी स्क्रिप्ट वाली फाइल है ये एम्प्टी है, इसमें कुछ नहीं है। इस मैटर js के अंदर कुछ फाइल है, ठीक, ये, और फिर इसके बाद ये बगी स्क्रिप्ट के अंदर कुछ फाइल है। ठीक, तो इन तीनों javascript के अंदर कोई बगी कोड है, ठीक, कोई ऐसा कोड है जो कि कुछ बग क्रिएट कर रहा है, मतलब गड़बड़ है। ठीक, तो अगर आप लोग ये सोच रहे हैं यहाँ पर मैंने ये डिफर क्यों लगाया है और यहाँ पर इसको मैंने ऊपर क्यों रखा है, तो इसके ऊपर मैं एक पूरी वीडियो बनाऊंगा, डिफर एट्रीब्यूट, एसिंक एट्रीब्यूट और बिना किसी एट्रीब्यूट को यूज किए अगर हम लोग स्क्रिप्ट टैग का यूज करते हैं तो कैसे बिहेव करता है। अभी के लिए आप बस ये समझ लीजिए, अगर मैं डिफर एट्रीब्यूट हटा देता हूँ तो कुछ एरर्स आएगी, ये हमारा तुरंत रन हो जाएगा, मतलब जैसे ही javascript लोड होगी ये तुरंत रन हो जाएगा और कुछ एरर देगा। ठीक, और जब डिफर लगा देते हैं तो हमारा पूरा एच टी एम एल पार्स हो जाता है, उसके बाद रन होता है। इसके ऊपर मैं फुल डिटेल वीडियो बनाऊंगा, उस वीडियो में मैं एकदम अच्छे से समझाऊंगा कि कैसे ये काम करता है, डिफर एट्रीब्यूट, एसिंक एट्रीब्यूट, क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है। अगर आप बॉडी के नीचे यहाँ पे लगाते हैं ना तो उतना अच्छा नहीं होता है जितना आप हेड के अंदर लगा के यहाँ पर डिफर एट्रीब्यूट देते हैं। तो हम लोग सब कुछ एकदम एग्जाम्पल से करके देखेंगे उस वीडियो में। ठीक, तो यहाँ पर ये मैंने प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया है। अब इसको मैंने ओपन कर लिया लाइव सर्वर के साथ। ठीक, बस इतना है Master Debugging. यहाँ पर मैं इंस्पेक्ट करके अगर अपना devtools खोलता हूँ, ठीक, तो मैं सबसे पहले क्या कर दूंगा, यहाँ पर एक क्विक टिप है आपके लिए। अगर जैसे आपको dark mode पसंद है, हम लोग हमेशा वी एस कोड में dark mode यूज करते हैं और devtools में भी dark mode होता है, लेकिन हमारा जो वेब पेज होता है हमेशा व्हाइट होता है। तो यहाँ पर अगर क्लिक करोगे, ठीक, ये यहाँ पर स्टाइल्स के अंदर अगर आओगे, यहाँ पर एक ये ब्रश जैसा कोई आइकॉन है, ठीक, टॉगल कॉमन रेंडरिंग एमुलेशन, इस पर क्लिक करके ऑटोमेटिक dark mode कर दो, मस्त dark mode आ गया हमारे वेब पेज में, कुछ नहीं करना पड़ा, ऑटोमेटिक dark mode आ गया है। ये किसी भी साइट के साथ आ, काम करता है। ठीक, अगर तुम अगर मान लो गीक्स फॉर गीक्स पे जाते हो, ठीक, तो कहीं भी ये देखो व्हाइट है, इसको अगर मैं इंस्पेक्ट करके और ये मैं इस पर क्लिक करके ऑटोमेटिक dark mode कर देता हूँ। ये देखो ऑटोमेटिक dark mode हो गई, हमारी पूरी साइट dark mode हो गई है, ठीक। ये इसको स्किप कैसे कर सकते हैं, यहाँ से स्किप होगा, कोई बात नहीं, लेकिन dark mode दिख रहा है ना, इसको मैं एक बार रिलोड कर देता हूँ तो भी वो सेटिंग जाती नहीं है। तो तुम यहाँ से dark mode कर सकते हो। तो हम लोग जब भी javascript सीखेंगे इसको dark mode में कर लेंगे, ठीक। इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, वो devtools जैसे ही क्लोज करोगे वो चला जाएगा, ठीक। अभी मैं इसको अगर devtools को क्लोज कर दूं तो वो चला जाता है, क्योंकि वो devtools का ही आ, वो पार्ट है जो भी सेटिंग हमने की थी। हमारी एक्चुअल में साइट dark mode में नहीं हुई है। तो हम लोग जब तक devtools खोले रहेंगे उसको dark mode में करके रखेंगे। तो कहाँ गया, अरे यार एलिमेंट्स टैब के अंदर होता है वो, ये कर दिया मैंने, हाँ तो dark mode में हो गया, ठीक। अब हम लोग इसमें मैं दिखाता हूँ कि बग क्या है। अगर मैं इस पे एंटर करता हूँ अपना नाम, ठीक, सही है, एंटर हो रहा है। मैं इस पे सबमिट पे क्लिक करता हूँ, ये क्या हुआ, मैंने सबमिट पे क्लिक किया, मेरा एच वन डिलीट हो गया। अच्छा चलो फिर से सबमिट पे क्लिक करते हैं, कुछ नहीं हुआ, मैंने क्लिक किया, फिर से सबमिट पे क्लिक किया, मेरा इनपुट डिलीट हो गया। फिर से सबमिट पे क्लिक किया, कुछ नहीं हुआ, फिर से क्लिक किया, मेरा सबमिट बटन भी डिलीट हो गया। तो ये क्या हो रहा है मेरा, यहाँ पर अगर आके देखोगे ना तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा, अरे यार एक्सपेंड हो जा, ठीक। तो यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा इस पर, ये देखना अभी ये एच वन डिलीट हो गया। अभी दो बार क्लिक करूंगा इनपुट डिलीट हो गया, फिर से अभी दो बार क्लिक करूंगा मेरा ये बटन यहाँ से डिलीट हो गया, मेरा बॉडी एम्प्टी हो गया है, ठीक। तो तुम्हें ये फाइंड करना है, तुम आ, मैंने इसका जो भी Starter Code है इस प्रोजेक्ट का, ये मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तुम जाके उसको डाउनलोड कर लो और वीडियो को पॉज करो और तुम्हें फाइंड आउट करो ये कहाँ पर बग है, किस javascript की किस फाइल में, किस लोकेशन पे, किस लाइन नंबर पे बग है, और जिस लाइन नंबर पे जिस भी फाइल में बग है उसको कमेंट डाउन करो। उसके बाद इस वीडियो को प्ले करना और देखते हैं तुम्हें कितना टाइम लगता है इसको फाइंड आउट करने में, ठीक। तुम टाइम भी देख लेना कि तुम्हें कितना टाइम लगा है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने एक बार ट्राई किया होगा फाइंड करने का, अगर मिल गया है तो बहुत अच्छी बात है। आप, आपने नोटिस किया होगा कितना टाइम लगा है, दो तीन मिनट लग सकता है, चार पाँच मिनट भी लग सकता है, हो सकता है और भी ज़्यादा टाइम लगा हो सकता है मिला भी ना हो, ठीक। लेकिन आपको अगर devtools यूज़ करना आता है तो आप लोग क्या करेंगे, देखो यहाँ पर आप जाएंगे sources tab में, ठीक, यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर ये इवेंट लिसनर, इसमें breakpoints में आएंगे, ठीक। देखो क्लिक करने पर, क्लिक करने पर ये जा रहा है, ठीक, क्लिक करने पर ये गायब हो रहा है, इसका मतलब कोई क्लिक इवेंट javascript के थ्रू लगा है जो कि इसको रिमूव कर रहा है एलिमेंट्स को। तो मैं यहाँ पर, यहाँ पर माउस के अंदर क्लिक इवेंट होता है, इस पर मैं यहाँ पर क्लिक पे अगर सेलेक्ट कर देता हूँ और फिर उसके बाद अगर क्लिक इवेंट को परफॉर्म करता हूँ तो देखना ऑटोमेटिक उस लाइन पर debugger आ जाएगा, ठीक। तो वो ये देखो यहाँ पर debugger आ गया, मेरी जो बगी लाइन थी वो आ गई। तो ये बगी बगी स्क्रिप्ट के अंदर नहीं था, ये था मैटर js के अंदर, यहाँ पर लाइन नंबर 200, 203 पर, ठीक। तो यहाँ पर था बगी कोड, यहाँ से कुछ फर्स्ट चाइल्ड को रिमूव किया जा रहा है, बॉडी पर इवेंट लिसनर ऐड है क्लिक, ठीक। और फिर उसके बाद दिस डॉट फर्स्ट चाइल्ड उसको रिमूव कर रहे हैं हम लोग, मतलब हर एक एलिमेंट को रिमूव कर रहे हैं हम लोग बार बार एक एक करके, ठीक। तो ऐसे तो अभी ये मैंने अचानक से बता दिया, आपको समझ नहीं आया होगा ये क्या हो रहा है, कैसे काम कर रहा है। तो वही हम लोग इस वीडियो में हम लोग एकदम अच्छे से समझेंगे कि कैसे काम कर रहा है सब कुछ, ठीक। तो अभी मैं सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा in depth, ठीक। तो अभी के लिए जो भी मैंने किया उसको तुम भूल जाओ मैंने कैसे किया, तुम बस देख लो। अब मैं इसको जो भी बगी फाइल है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। बगी क्या है, मुझे इन दोनों फाइल्स की जरूरत नहीं है, इसको मैं कंफ्यूज करने के लिए बस डाल दिया था। एक तो ये बगी वाली स्क्रिप्ट कि आपको ढूंढने में टाइम लगे, आप उसको बगी नाम भी दे दिया था ताकि थोड़ा सा और मिसलीडिंग हो जाए। आप दूसरे फाइल में ढूंढते हैं ना, तो जैसे हमारे जो कोड बेसिस होते हैं एक्चुअल जो भी कंपनीज के कोड बेसिस होते हैं उसमें दो फाइल तीन फाइल नहीं होती है, दस दस पंद्रह पंद्रह बहुत ज़्यादा फाइल्स होती हैं। तो उसमें अगर तुम ऐसे एक एक फाइल में जाके ढूंढोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो devtools के जो फीचर्स हैं उसको तुम्हें यूज़ करना आना चाहिए, तब कोई भी बग को तुम एक सेकंड में तुम कैच कर सकते हो बहुत ही आसानी से, ठीक। तो चलो हम लोग इसको मैंने कमेंट कर दिया इन दोनों javascript फाइल्स को, ठीक। और फिर ये मेरा क्या है, ये स्क्रिप्ट डॉट js है, यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, एकदम एम्प्टी है। अब अगर मैं यहाँ पर चल के रिलोड करता हूँ और मैं एलिमेंट्स टैब में आके अगर मैं यहाँ पर कुछ भी करूँ, सबमिट करूँ, कुछ भी करूँ, कुछ भी डिलीट नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने अपनी बगी फाइल्स जो भी थी उसको रिमूव कर दिया, फाइल्स को ही हटा दिया है, ठीक। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना ये समझना कि हमारा जो भी devtools है कैसे काम करता है, उसमें कैसे फंक्शंस को कॉल करते हैं, तो कैसे सब कुछ Call Stack आता है, scope आता है, सब कुछ समझेंगे हम लोग। उसके बाद हम लोग बग्स को कैच करना सीखेंगे, ठीक। तो ये मैंने इसको भी कमेंट कर दिया है, चाहो तो अनकमेंट ही रहने दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम लोग इस पर ध्यान भी नहीं देंगे। तो अब हम लोग आ जाएंगे अपने इस console में, ठीक। console में आ जाते हैं, ठीक। नॉर्मली हम लोग जब javascript सीखते हैं तो console से ही हमारा, मतलब console से ही हम हम लोग को इंट्रोड्यूस कराया जाता है। हम लोग console में ही ज़्यादा सब ज़्यादातर सब चीज़ करते हैं, console लॉक करके बहुत कुछ देखते हैं। console के अलावा भी बहुत चीज़ें हैं जो कि हम यूज़ करके बहुत जल्दी बग्स को कैच कर सकते हैं। तो अपने javascript फाइल में आ जाते हैं, यहाँ पर console लॉक करते हैं सबसे पहले, जो कि हम लोग किसी भी फाइल में करते हैं कभी भी जब हम लोग javascript सीखते हैं। तो console लॉक करेंगे, हाय, मैंने बस हाई console लॉक कर दिया, यहाँ पर आ गया है, ठीक।
अब अगर हम लोग sources tab में जाते हैं तो हमें ये स्क्रिप्ट वाली फाइल दिखेगी, ठीक। यहाँ पर कहीं तुम्हें स्क्रिप्ट वाली फाइल दिखेगी, स्क्रिप्ट वाली फाइल को ओपन कर लो इधर सोर्सेज के टैब में, तो यहाँ पर हमें ये console डॉट लॉग हाई ये दिख गया है, ठीक। अब इस पे अगर ऐसे क्लिक करोगे, ठीक, अगर एक क्लिक करते हो और इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करते हैं हम लोग, और इसको भी थोड़ा सा एक्सपेंड करते हैं ताकि थोड़ी सी स्पेस रहे हमें देखने के लिए, ठीक। तो अभी अगर मैं फिर से रिलोड करता हूं तो देखना क्या होगा। ये मैंने रिलोड किया। अच्छा, ए, एक काम करते हैं, इस devtools को ही एकदम पूरा बाहर निकाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और इसको ऐसे बाहर निकाल लूंगा तो ये एकदम से बाहर आ गया, हमारा जो पेज था उससे बाहर आ गया है। तो अब ये फुल स्क्रीन कवर कर रहा है, हम लोग सब कुछ बहुत अच्छे से देख पाएंगे। अब यहाँ पर मैंने ये debugger लगाया है, ठीक। अगर मैं debugger हटा के कंट्रोल आर से रिलोड करता हूँ, ठीक, कंट्रोल आर से रिलोड करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर हम लोग इससे रिलोड करते हैं, नहीं तो यहाँ पर हैं अभी तो वो हमें बटन दिख नहीं रही, तो कंट्रोल आर दबाओ, ये रिलोड हो रहा है। तो देखो यहाँ पर सारा कुछ एम्प्टी दिखा रहा है, कुछ भी मतलब है नहीं, scope के अंदर, Call Stack के अंदर सारा कुछ एम्प्टी है, ठीक। लेकिन अगर इधर क्लिक करके और फिर से कंट्रोल आर दबाएंगे, मेरा पेज रिलोड होगा और यहाँ पर देखना इधर ये आ गया है एनोनिमस, Call Stack के अंदर आ गया है एनोनिमस। तो ये क्या है, हमारा ग्लोबल Call Stack है। जो भी हमारा, जब भी हमारी फाइल रन होती है तो एक Call Stack क्रिएट होता है ग्लोबल, ठीक। तो वो हमारा ग्लोबल Call Stack यहाँ पर आ रहा है, ठीक। तो बाय डिफॉल्ट एक Call Stack क्रिएट हो जाता है और फिर उसका जो भी scope है, मतलब इस लाइन पर, इस लाइन नंबर पर अगर हम लोग कोई भी वेरिएबल को console लॉग करेंगे तो कौन कौन से वेरिएबल्स अवेलेबल हैं उस पर्टिकुलर मोमेंट ऑफ टाइम पर। तो ये बस केवल एक ग्लोबल एक scope है, उसके अंदर इतने सारे वेरिएबल्स अवेलेबल हैं, ठीक। ये ग्लोबल scope है और उसके अंदर इतने सारे वेरिएबल्स अवेलेबल हैं, ठीक। तो यानी कि इसके अंदर मैं कोई भी यहाँ से अगर कोई भी वेरिएबल को console लॉग कराऊंगा तो मुझे वो मिल जाएगा, ठीक। आ, मतलब आ, मुझे यहाँ पे एरर नहीं देगा, वो devtools में मुझे दिखा दिखाएगा वो उसकी जो भी वैल्यू है, ठीक। तो जैसे कि मैं यहाँ पर ओरिजिन, ओरिजिन नाम से एक वेरिएबल है, इसको मैं console लॉग कराता हूँ। अगर चल के यहाँ पर मैंने यहाँ पे लिख दिया है ओरिजिन, ठीक। तो अगर मैं इस console वाले टैब पे चलूँ और कंट्रोल आर करूँ तो ये मैंने Breakpoint लगाया, इसीलिए ऑटोमेटिक sources tab में आ गया है, ठीक। फिर से मैंने Breakpoint हटा के कंट्रोल आर किया तो मुझे ओरिजिन बता रहा है कि आ, ये ग्लोबल वाले उससे उठा रहा है, scope से उठा रहा है, ठीक। मैं उसका नाम ही भूल गया था। तो ग्लोबल वाले scope से इसको ओरिजिन की वैल्यू मिल रही है। ओरिजिन जो भी वेरिएबल है ये ग्लोबल scope के अंदर डिफाइन है यहाँ पर। तो अगर फिर से मैं devtools debugger लगा के यहाँ पर रिलोड करता हूँ तो देखो ये इसका scope है, मतलब इस पर्टिकुलर लाइन नंबर पर इसका scope है ग्लोबल और उसके अंदर जितने भी वेरिएबल्स हैं सारे आ रहे हैं, ठीक। तो अगर मैं यहाँ पर चल के एक function क्रिएट करता हूँ तब देखना क्या होगा।
ठीक, function में एक क्रिएट कर देता हूँ, function का नाम ए दे देते हैं, ठीक। और फिर इधर console लॉग करते हैं कुछ, चलो यहाँ पर फिर से वही कर देते हैं console लॉग। अब ये जो ओरिजिन वेरिएबल है ये ग्लोबल के अंदर है, तो हम किसी function के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। और फिर इस function को नीचे इसके कॉल कर देते हैं। यहाँ पर मैंने कॉल कर दिया इस function को, तो अब देखना इसको मैं हटा कर अगर कंट्रोल आर दबाता हूँ, ठीक, तो हटाने पर कुछ नहीं हुआ, ठीक। इस पर मैं फिर से लगा देता हूँ और फिर से देखो हटाने के बाद यहाँ पर सब कुछ एम्प्टी दिखा रहा है, क्योंकि हमारा कोड ऑलरेडी रन होके खत्म हो चुका है, ना तो हमारे Call Stack में कुछ है, ठीक। तो अगर तुम्हें ये नहीं पता है Call Stack क्या होता है तो फिर ये वीडियो तुम्हारे लिए नहीं है अभी, ठीक। ये थोड़ी एडवांस वीडियो है, तुम्हें अभी वो सब सीखने की ज़रूरत है, ठीक। तुम akshay saini का वीडियो फॉलो करो, akshay saini का जो namaste javascript है उसको फॉलो करो, अगर वो इंग्लिश में है एक्चुअल में। अगर तुम्हें हिंदी में सीखना है तो, तो आगे चल के मैं हिंदी में वीडियोस बनाऊंगा javascript के ऊपर in depth, ठीक। तो वहाँ पर मैं हर एक चीज़ एक्सप्लेन करूंगा, कैसे काम कर रहा है, Call Stack क्या है, scope क्या है, सब कुछ मैं एक्सप्लेन करूंगा उस वीडियो में, मतलब आने वाली javascript की वीडियोस में। तो तो अगर ये तुम्हें scope नहीं पता है, Call Stack नहीं पता है, फिर उस केस में ये तुम्हारे लिए वीडियो नहीं है, तुम फालतू में यहाँ पे आके देख रहे हो, ठीक। तो वो सब तुम्हें समझना सम, तो इस वीडियो को समझने के लिए तुम्हें ऑलरेडी ये सब पता होना चाहिए कि मतलब आ, क्या होता है, कैसे काम करता है। यहाँ पर मैं बस विजुअली तुम्हें दिखाऊंगा कि हाँ देखो ये दिख रहा है, इधर आ रहा है, ठीक। तो देखो आ, जब यहाँ पर debugger नहीं था तो सारा खाली हो गया, जैसे debugger लगा दिया तो ये देखो ये हमारा कोड का एग्जीक्यूशन वहां पे जाके रुक जाता है, यहाँ पर आके रुक गया है, ठीक, जैसे टाइम थम गया हो, ठीक, यहाँ पर समय रुक गया है। अब यहाँ पर देखो क्या क्या scope है। एक तो पहले देखो Call Stack को ध्यान से, एनोनिमस जो है ना ये हमारा ग्लोबल Call Stack है। तो अगर हम लोग कोई भी function नहीं क्रिएट करते हैं उसके पहले भी, जैसे अभी हम लोग हमने थोड़ी देर पहले कोई भी function नहीं क्रिएट कर, किया था, उसके पहले भी हमारा एक ग्लोबल function टाइप में, ग्लोबल यहाँ पे function टाइप में कुछ दिखा रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये function नहीं है। तुम समझ लो हमारा ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट हमारा इस Call Stack के अंदर आ जाता है, तो ये ग्लोबल Call Stack बोलते हैं इसको, ठीक। फिर कुछ भी अगर कोई भी function कॉल करेंगे तो वो उसके ऊपर आएगा, मतलब अभी हमारा ग्लोबल फिनिश नहीं हुआ, ग्लोबल अभी एंड नहीं हुआ, मेरा जो ग्लोबल Call Stack है वो एंड नहीं हुआ है, उसके ऊपर हमारा एक लोकल Call Stack आ गया है, मतलब एक इस function का Call Stack आ गया है, ठीक। यहाँ पर अगर देखो यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो इस इस मतलब इस पर्टिकुलर लाइन पर हमारा कोड का एग्जीक्यूशन आ गया, ठीक। अगर मैं इस पे क्लिक करता हूं तो इस इस पर्टिकुलर लाइन पर मेरा एग्जीक्यूशन मतलब क्या बोलते हैं, लाइन का कंट्रोल आ गया है। मतलब हमारा जो भी javascript का इंजन है इस लाइन के ऊपर जितने भी scope हैं वो दिखा रहा है, ठीक। यहाँ पर देखो मैं क्लिक कर रहा हूँ तो इस पर्टिकुलर लाइन पर केवल ग्लोबल का ग्लोबल का एक्सेस है हमारे पास, ग्लोबल scope का। लेकिन अगर इस पर क्लिक करता हूं तो हमारे पास लोकल और ग्लोबल दोनों का scope है, ठीक। तो यहाँ पर अभी अगर हम फिर से रिलोड करते हैं तो ये देखो वही चीज है, मतलब ज्यादा कुछ चेंज नहीं हुआ है, लोकल और ग्लोबल। अब लोकल के अंदर अगर देखोगे तो लोकल के अंदर कोई भी अगर function है तो उसके अंदर this variable define होता है, ठीक, ये this define होता है वो दिखा रहा है। और अगर इसके अंदर हम लोग कोई और भी वेरिएबल डिक्लेयर कर देते हैं यहाँ पर const x is equal to five, ठीक, तो अभी यहाँ पर देखना मैं फिर से रिलोड करता हूँ और ये देखो लोकल के अंदर ये वाला वेरिएबल आ गया जो कि हमने यहाँ पर डिफाइन किया था, ठीक। तो ये Call Stack एक के ऊपर एक function आ रहा है, ठीक। अगर मैं यहाँ पर एक दूसरा function क्रिएट करता हूँ, इसको डुप्लीकेट करके function b नाम से क्रिएट कर देता हूँ b, और फिर मैं इस function b को कॉल करता हूँ। पहले a को कॉल करूंगा फिर b को कॉल करता हूँ। मैंने इस b को कॉल किया और फिर मैं अपना जो debugger है उससे रिमूव कर लेता हूँ एक सेकंड के लिए। तो देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा, ऐसा लगा कि हमारा कोड खत मतलब रन ही नहीं हुआ या तो रन होके खत्म हो गया, यहाँ पर सब कुछ एम्प्टी है, ठीक। तो यहाँ पर ये लिखा है नॉट नॉट पॉज्ड, तो इसका मतलब जब हम पॉज करेंगे अपने कोड को तभी ये दिखेगा। और कोड को पॉज कैसे करेंगे, यहाँ पर debugger लगा के, ठीक। तो चलो हम लोग अब इस बी वाले function के ऊपर debugger लगाते हैं। तो देखो रिलोड करो तो क्या होगा, यहाँ से देखो एनोनिमस Call Stack के ऊपर से जो भी एनोनिमस वाला Call Stack है, ये हमारा ग्लोबल Call Stack है, इसके ऊपर देखो ए नहीं दिखा रहा है, बी दिखा रहा है। तो ए कहाँ गया, तो ए आया था, ठीक, ए आया था, रन हुआ था, फिर वो Call Stack से रिमूव हो गया। देखें करके, ठीक, चलो करके मैं दिखाता हूँ ए कैसे आया था। अगर ए के ऊपर यहाँ पर आ, मैं ये लगाता हूँ debugger, तो मैं रिलोड करता हूँ तो देखो अभी इस पॉइंट पर ए है, ठीक। हमारा function यहाँ यहाँ से रन होना शुरू हुआ, मतलब हमारा जो कोड है ए को कॉल किया गया, तो हमारा अभी जो लाइन ऑफ कंट्रोल है यहाँ पर है, ठीक। तो इससे रिलेटेड जितने भी scope हैं वो दिखा रहा है और Call Stack के ऊपर हमारा ये दिखा रहा है ए function है। अगर मैं इस वाले इस वाला जो भी ये बटन है ना इस पर क्लिक करूंगा या F9 दबाऊंगा, ठीक, हो सकता है आपके उसमें अगर function लॉक हो तो function प्लस F9 दबाना पड़ेगा, नहीं तो F9 दबा के भी काम हो सकता है। तो मैं सीधा ये बटन दबाता हूँ, तब देखना ये एक एक लाइन आगे मूव होगा, ठीक। तो यहाँ पर मैं फिर से क्लिक करूंगा तो इस वाले कॉल पे आ गया, क्योंकि इसको कॉल किया था तो ये वाला function रन हुआ, पूरा एंड हो गया और फिर इस वाले लाइन पर आ जाएगा, ठीक। और इस लाइन पर जब कॉल करेंगे तो अभी देखना, अभी ये आया है, अभी कॉल नहीं हुआ है, ठीक। जैसे ही मैं कॉल करूंगा, अच्छा एक चीज नोटिस करो, जो ए था यहाँ से जा चुका है। एक एक बार फिर से मैं दिखाता हूँ, देखो ध्यान से यहाँ पर देखते रहना। जैसे इसको मैं क्लिक करूंगा, अभी है यहाँ पर ए, अभी फिर से क्लिक करूंगा, ए जा चुका है Call Stack से, और ए का जो scope था वो भी जा चुका है सारा, और ए की जो मेमोरी थी वो भी खत्म हो चुकी है। जो भी उसने मेमोरी वेरिएबल्स क्रिएट किए थे, एक्स वेरिएबल या जितनी भी मेमोरी थी उसकी वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है, गार्बेज कलेक्ट हो चुकी है। तो मैं बी पर आ गया, अभी बी को कॉल करेगा। अभी एक बार मैं अगर करता हूं तो बी को कॉल कर दिया इसने, अब बी को कॉल किया तो इस बी के जो भी फर्स्ट लाइन है उस पर आ जाएगा, और फिर यहाँ पर देखो Call Stack में ये आ गया, ठीक। तुमने नोटिस किया कि नहीं? ठीक, अगर मैं फिर से रिलोड करके फिर से करके दिखाता हूँ जल्दी से, तो ये, अरे यार बहुत जल्दी कर दिया मैंने, थोड़ा सा स्लो करना था। ये देखो अभी इसके ऊपर कुछ नहीं है, ये अभी मैं करूंगा तो देखो ये बी आ गया इसके ऊपर। तो ऐसे होता है, एक हमारा function जाता है फिर दूसरा आता है, ठीक। एक function हमारा एंड हुआ, फिर Call Stack के ऊपर दूसरा function आ गया। तो और फिर अब इससे रिलेटेड अब हमारा लाइन ऑफ कंट्रोल यहाँ पर है, जो भी ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, यहाँ पर हमारा कंट्रोल है, मतलब हमारा जो भी javascript इंजन है अभी उस लाइन पर पहुंचा है और उससे रिलेटेड हमें सारे वेरिएबल्स दिख रहे हैं। ये एक्स वेरिएबल है, ये इसका, ये बी का एक्स वेरिएबल है जो यहाँ पे दिख रहा है, ये बी का लोकल है, ठीक। जब जब ए के पास वो था, क्या कहते हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल, ठीक, हमारे ब्राउजर का, हमारे जो भी javascript का इंजन है, तब उसका वेरिएबल दिखा रहा था। अभी ये उस ए का नहीं, ये बी का वेरिएबल है, ठीक। तो यहाँ पर जो एक्स है ये बी का है। अगर मैं इसको चेंज करके वाई कर देता हूँ तो मैं वाई कर देता हूँ तो देखो इसको मैं आगे करूंगा, ये मेरा ए एंड हो जाएगा, Call Stack से चला जाएगा, उसकी जो भी scope है वो भी चली जाएगी, वो भी गायब हो जाएगी, और एक्चुअल में scope इस केस में गायब होकर डिलीट हो जाएगी। लेकिन अगर मैं चाहूँ इस पर क्लिक करूं तो ए की scope यहाँ पर तो नहीं दिख रही है, लेकिन एक्चुअल में अभी मेमोरी में है, क्योंकि अभी हमारा ये ए वाला function एंड नहीं हुआ है, ठीक। अभी मैंने केवल बस यहाँ से Call Stack को स्विच किया है, ठीक। एक्चुअल में मैंने अभी कोड पे नहीं मूव किया है उसको आगे, उसका कंट्रोल, ठीक। तो यहाँ पर अभी जब मैं आगे पे क्लिक करूंगा इस पे, तो ये देखो तब यहाँ पर आ गया और यहाँ से ए गायब हो गया, ठीक। इधर से ए चला गया और उसका scope भी चला गया। अब उसके scope को वापस लाने की कोई ट्रिक नहीं, मतलब इसको उल्टा वापस नहीं जा सकते, javascript का कोई उल्टा नहीं रन करा सकते, ठीक। कि ऐसा कोई उल्टा बटन नहीं, देखो इधर को का है बटन, ये जो बटन है इसको अगर क्लिक करोगे ना तो ये भी उल्टा नहीं जाएगा, ये कहीं अलग ही जा रहा है, पता नहीं किधर लेके जा रहा है, ठीक। तो और इसको भी करोगे तो वापस नहीं जाएगा, ठीक। अगर मैं फिर से रिलोड करता हूँ और एक दो स्टेप आगे करता हूँ, जैसे मैंने आगे इसको ले आया और फिर इसको करके उल्टा नहीं जा सकते हम लोग वापस, ना तो इसको ना तो इसको, इसी को भी करके आ, मतलब वापस नहीं जा सकते हैं हम लोग, केवल आगे ही जा सकते हैं अपने function में। एक बार आगे चले गए तो पीछे जाने का कोई तरीका नहीं है।
तो हाँ, तो जैसे कि अभी मैंने दिखाया था, जब मैं इस इस वाले Call Stack पर हूँ, इसका कंट्रोल यहाँ पर है, इसका वेरिएबल दिखा रहा है, लेकिन मैं इस पर अगर क्लिक कर देता हूँ तो मैं अभी एक्चुअल में मैंने आगे नहीं, मैं आगे नहीं बढ़ा हूँ कोड पे, अभी हमारा रुका है वहीं पर, रुका है वहीं पर, लेकिन मैंने बस इसको क्लिक कर दिया है इधर, ठीक। तो मैं वापस जा सकता हूँ, इस पर अगर मैं क्लिक करूंगा ए पर, तो ए पर मैं वापस आ सकता हूँ, क्योंकि मैंने इस यहाँ पर क्लिक करके किया है, ठीक। अगर यहाँ पर क्लिक करके अगर करूंगा तो मेरा जो भी जावा javascript का इंजन है वो आगे बढ़ जाएगा, ठीक, तब वापस नहीं आएगा। तो अगर यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ग्लोबल से वो जा चला गया है, आ, मतलब ये scope से वो जो लोकल वाला scope था वो चला गया है, तो वो हमेशा के लिए नहीं गया, बस वो ये दिखा रहा है कि इस पर्टिकुलर लाइन पर क्या scope है, ठीक। लेकिन इस पर इस ऊपर वाली लाइन पे अभी तुम वापस आ सकते हो क्योंकि तुमने इसके थ्रू नेविगेट किया था। अगर इसके थ्रू आगे बढ़ जाओगे, ठीक, तो फिर वापस नहीं जा सकते। अब यहाँ पर वो ए है ही नहीं, और यहाँ पर ना तो कोई वैसा बटन है जिसके थ्रू तुम वापस जा सकते हो। तो ये देखो अब अभी अब ये बी आ जाएगा फिर से Call Stack में, ठीक, फिर बी के वेरिएबल्स दिखा रहा है, और फिर इसको मैं आगे बढ़ा दूंगा, ये बी एंड हो जाएगा, Call Stack से चला जाएगा। और फिर देखो ये एनोनिमस है अभी Call Stack से, और जैसे ये लाइन एंड होगी ना, ये एनोनिमस भी Call Stack से चला जाएगा, क्योंकि हमारा पूरा फाइल एंड हो गई है, ठीक, पूरी फाइल खत्म हो गई। और फिर अब ये मेरा जो ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट है वो भी चला जाएगा, ठीक। तो ग्लोबल का नाम यहाँ पर एनोनिमस है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, अगर आ, मतलब इसको थोड़ा सा ग्लोबल अगर दे देते तो ज़्यादा सही रहता, लेकिन क्योंकि ये एक एनोनिमस function के अंदर है, मान लो, ठीक, कोई ऐसे function के अंदर है जिसका कोई नाम नहीं है, इसीलिए इन्होंने एनोनिमस यहाँ पर दे रखा है। तो अगर मैं इसको अभी क्लिक करूंगा तो देखना एनोनिमस भी चला गया है, ठीक, एनोनिमस यहाँ से चला गया Call Stack से। ये मैसेज लिसनर ये पता नहीं क्या है, और फिर ये ये हमारा हमारी फाइल एंड हो चुकी है, फिर ये javascript की कुछ खुद की फाइल है, ठीक। तो हमारी खुद की जो हमारा जो खुद का कोड था वो एंड हो चुका है, एक तो यहाँ से ग्लोबल भी जा चुका है। और फिर यहाँ पर अगर ये प्ले वाली बटन दबाओगे, जैसे कि यहाँ पर आओगे, यहाँ पर आओगे और इस प्ले वाले बटन पे क्लिक कर दोगे तो ये मतलब नॉर्मल प्ले कर देगा तुम्हारा कोड, ठीक। इस पे करोगे तो ये उसने एंड कर दिया तुम्हारा कोड, नॉर्मली रन करके पूरा खत्म कर दिया उसने कोड, ठीक। तो ये हमने अभी देखा एक function साइड बाय साइड अगर है तो कैसे रन हो रहे हैं, ठीक। तो अगर मैं इसके अंदर एक function रखता हूं तब देखना क्या होगा, ठीक। अगर मैं इसके अंदर function एक रखता हूं, इसका नाम आ, लिख देता हूं ए चाइल्ड, ए चाइल्ड, ठीक है, ए चाइल्ड, चाइल्ड ही लिख देते हैं, सही है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। फिर यहाँ पर console लॉग करते हैं, अरे हो जा, console लॉग करते हैं। क्या console लॉग करें? यहाँ पर console लॉग कर दो, हाय, कुछ भी कर दो, कुछ भी मैटर नहीं करता। तो अभी ये इसको मैंने डिफाइन तो कर दिया, अब इसको कॉल तो किया नहीं है मैंने, तो इसको मैं कॉल करता हूँ, ठीक। तो जब मैं इसको कॉल करूंगा तब देखना क्या होगा। मैं इसको रिलोड करता हूँ एक बार, मेरा ये ग्लोबल Call Stack आया, उसके ऊपर मेरा ये लोकल Call Stack ए का आ गया। हर एक function का Call Stack क्रिएट होता है, ठीक, और उसकी एक उसका एक scope खुद का क्रिएट होता है, लोकल scope. तो ये देखो ये ये आ गया। अब मैं अगर इसके आगे बढ़ता हूँ तो देखना कहाँ जाएगा कंट्रोल, तुम खुद से सोचो कहाँ पर जाएगा, इसके आगे कौन सी लाइन है, ठीक है। ये function है तो function तो रन नहीं होगा, function जहाँ से कॉल होता है वहां पर एक्चुअल कंट्रोल जाता है, तो यहाँ पर function कॉल पे चला गया, ठीक। अब जैसे ही function कॉल पे जाएगा तब तुम देखना अभी ये ए function चालू है, ए function खत्म नहीं हुआ, ए function के अंदर है हम लोग, हम लोग कहाँ हैं, ए function के अंदर है, ठीक। तो ए वाला यहाँ पर रहेगा, लेकिन जैसे ही इसको अभी हम लोग कॉल करेंगे, अभी इधर आ गया है, कॉल नहीं किया इसने, ठीक। अभी जैसे ही कॉल करेंगे हमारा कंट्रोल इधर जाएगा और फिर यहाँ पर Call Stack के अंदर ए चाइल्ड आ जाएगा, उसके ऊपर अभी देखना तुम आ जाएगा, ये देखो ए चाइल्ड आ गया, ठीक। और यहाँ पर ए चाइल्ड से रिलेटेड जो भी वेरिएबल्स हैं वो दिखा रहा है, ठीक। तो ए चाइल्ड से रिलेटेड अभी मैंने कोई एक्स्ट्रा वेरिएबल्स ही नहीं क्रिएट किए हैं, तो ये अभी कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा वेरिएबल्स दिखा नहीं रहा है, ठीक। तो उतना ही दिखा रहा है जितना ए के ऊपर दिखा रहा था। ए के ऊपर भी लोकल और ग्लोबल दिखा रहा था, ए चाइल्ड के ऊपर भी लोकल और लोकल और ग्लोबल दिखा रहा था। अगर मैं इसके अंदर भी चल के एक वेरिएबल क्रिएट कर दूं तो इसके अंदर भी दिखाएगा, अभी चल के क्रिएट करते हैं। लेकिन अगर मैं इसको फिर से मैं इसको आ, क्या करता हूँ, प्ले करता हूँ आगे चल के, तो ये देखो यहाँ से गायब हो गया, क्योंकि हमारा ये ए चाइल्ड function खत्म हो गया है। अब इसको मैं और भी करूंगा तो ए function भी खत्म हो गया, वो भी Call Stack से चला गया है, उसका भी जो भी scope था वो भी खत्म हो गया है। अब फिर बी आएगा, फिर जैसे नॉर्मल था बी वो ऐसे आ, मतलब आगे जैसे पहले चल रहा था वैसे बी चलेगा, ठीक। अब मैं इसको फिर से रिलोड करके यहाँ पर एक आ, एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, ठीक। वेरिएबल क्रिएट करने से पहले मैं एक और चीज दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर console लॉग एक्स कर देते हैं, जो कि यहाँ पर डिफाइंड है, इस इस पेरेंट के ऊपर डिफाइन है, तो देखना क्या होगा। अभी हमने देखा था इसके scope के अंदर क्या था, रिकॉल करो एक बार, ग्लोबल था और लोकल था, ग्लोबल और ग्लोबल और लोकल था। एक बार मैं दिखा देता हूँ फिर से, मैं फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर चलाएंगे, ठीक, तो अभी जैसे कंट्रोल इसके अंदर आया, हमारे पास दो दो scope हैं, ग्लोबल और लो, ग्लोबल और लोकल, ठीक। ये ग्लोबल है, ठीक, और एक लोकल है, ठीक, और लोकल के अंदर ये दिस है। और फिर अगर हम यहाँ पर console लॉग कर देते हैं क्या करते हैं, एक्स, ठीक, भूल जाता हूँ मैं। तो यहाँ पर मैंने ग्लोबल console लॉग कर दिया एक्स, तो ये देखो अभी यहाँ पर अभी कंट्रोल यहाँ पर है, इसके ऊपर है, कहाँ गया मेरा Call Stack, ए ए के अंदर है, ठीक, सीधा ए के अंदर है। तो अभी इसका मुझे लोकल और ग्लोबल दिखा रहा है। अब मैं ये चाइल्ड के अंदर अगर जाता हूँ तो ये देखो क्लोजर आ गया, इसने क्लोजर फॉर्म कर लिया। तो मैंने क्लोजर के ऊपर एक वीडियो बनाई है और अच्छे से समझाया है ये क्लोजर कैसे फॉर्म होता है, कैसे काम करता है, पूरा एक घंटे की वीडियो है ऑलमोस्ट, ठीक। और उसी वीडियो के अंदर किसी आ, एक आ, मैं नाम भूल गया, मैं देखता हूँ किसने बोला था कि devtools के ऊपर वीडियो बनाओ। अगर मैं इनकॉग्निटो टैब में यूट्यूब खोलता हूँ, ठीक, यहाँ पर मैं अपनी वीडियो सर्च करता हूँ, कंफ्यूज्ड विथ, ठीक, सर्च करता हूँ तो ये देखो मेरी वीडियो आ रही है फर्स्ट रैंक पे, क्योंकि मेरा टाइटल ही थोड़ा डिफरेंट है इसीलिए आ रही है। हंड्रेड व्यूज हुए हैं इस पर। शुभम नाम था, क्या नाम था मैं भूल गया हूँ, सक्षम नाम था, ठीक।
Hello everyone
सक्षम ने कमेंट किया था कि मेक अ ट्यूटोरियल, अरे यार लाइक पे मैंने क्लिक कर दिया।
हेलो एवरीवन तो इस वीडियो में हम
तो सक्षम ने बोला था कि इस पर एक ट्यूटोरियल बनाओ devtools और debugger के ऊपर, इसीलिए मैं ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप भी चाहते हैं कि मैं किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो मेरे वीडियोस पर कमेंट करके बताइए किस पर आप लोग वीडियो देखना चाहते हैं, उस पर मैं बनाऊंगा। इन्होंने दो वीक पहले कमेंट किया था, तो अभी जाके टाइम मिला है। मैं और भी पहले बनाना चाहता था, मैं तो चाहता था कि तुरंत ही नेक्स्ट डे बना के दे दूं, लेकिन बहुत सारी और भी ये बूट कैंप की वीडियोस बनानी रहती हैं, और भी काम रहता है, ऑफिस में भी जाना रहता है, तो उतना टाइम नहीं मिल पाता है, तो इसीलिए अभी टाइम मिल के मिला है तो मैं बना रहा हूँ। और फिर अगर आप भी चाहते हैं कि मैं किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो आप भी कमेंट करके बताइए, मैं ज़रूर बनाऊंगा उसके ऊपर वीडियो। अभी और भी वीडियोस बनानी है। कमेंट में मुझे गौतम ने बोला था, गौतम ने बोला था उसके करीइंग के ऊपर और मेमोराइजेशन के ऊपर वीडियो बनानी है, तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। तो हाँ देखो इसी में बोला था शायद, इसी में, हाँ यही तो बोला है, ठीक, इधर ही बोला। देखो करीइंग और मेमोराइजेशन के ऊपर मैंने रिप्लाई किया था कि हाँ मैं बनाऊंगा, ठीक, तो उसके ऊपर भी वीडियो बनानी है। तो अगर आप भी किसी टॉपिक के ऊपर जो कि आपको कंफ्यूजिंग लग रहा हो, समझ में नहीं आ रहा हो, तो आप बताइए, मैं एकदम डेप्थ में जाके उसको एकदम खोल के दिखा दूंगा कैसे काम कर रहा है बहुत, और आपको फिर क्लियर हो जाएगा, कहीं दोबारा नहीं समझने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक। कितना भी कॉम्प्लेक्स टॉपिक हो ऐसे समझ आ जाएगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपको समझ आ गया है, ठीक। तो चलो आ जाते हैं हम यहाँ पर, मैं कहाँ पर था, क्या बता रहा था, हाँ चलो इधर ही आ जाते हैं। यहाँ पर मैं ये बता रहा था कि ये देखो क्लोजर इसने फॉर्म कर लिया है अपने पेरेंट के साथ, ठीक। तो क्लोजर आपको अगर कोई भी डाउट हो थोड़ा भी तो वो बड़ी वाली आप वीडियो देख लीजिए, आपको एकदम मस्त समझ में आ जाएगा अच्छे से कैसे काम करता है क्लोजर, ठीक। तो ये क्लोजर फॉर्म कर लिया इसने, तो इसके scope में एक और एडिशन हो गया, ठीक। अभी तक लोकल लोकल और ग्लोबल था, अब ये हो गया क्लोजर, ठीक। अगर मैं यहाँ पर कोई वेरिएबल अगर डिफाइन कर देता हूँ, const z is equal to z is equal to seven कर दो, कुछ भी कर दो, एक बार यहाँ पर ओपन करके रिलोड करता हूँ और फिर इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ, ठीक। तो ये देखो मेरे स्टैक के ऊपर ए के ऊपर ये आ गया, ये बता रहा है कि हमारा ए function अभी चालू है, उसके अंदर ही आया है, उसके मतलब ऊपर बोलो या अंदर बोलो, उसके ऊपर ही आ गया है। यहाँ पर z is equal to undefined है, अभी ये अनडिफाइंड है, ठीक। आ, लेकिन अभी नेक्स्ट लाइन में अगर जाएंगे तो ये हो जाएगा सेवन, z की वैल्यू हो गई सेवन। तो यहाँ पर ये लोकल scope के अंदर आ रहा है, ये इस, इस पर्टिकुलर function का लोकल scope है। और इसके इसका जो भी पेरेंट है, ठीक, इसका अगर कोई और भी पेरेंट होता तो उसका वेरिएबल अगर ये यूज कर रहा होता तो सारा क्लोजर के अंदर आता। एकदम अच्छे से मैंने एकदम क्लोजर वाले वीडियो में बताया है। तो अगर आप सोच रहे हैं, ठीक, तो आप सोच रहे हैं कि अगर इसके अंदर मैं 10 function, मतलब ए चाइल्ड के अंदर अगर मैं एक function क्रिएट करके ए ए ग्रैंड चाइल्ड लिख दूं, ठीक, a child a child child लिखूं या ग्रैंड चाइल्ड, <laughs> ठीक ठीक, ग्रैंड चाइल्ड लिख देते हैं। अरे यार मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक, ए ग्रैंड चाइल्ड मैंने लिख दिया, ठीक। यहाँ पर अगर मैं एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ कॉन्स्ट ए, ए नहीं करते हैं, क्यू कर लेते हैं, q is equal to eight कर दो और फिर लॉग कर देते हैं console में, ये कर देते हैं x कर दो, z कर दो, बस, और q कर दो, इसका भी वेरिएबल जो है q भी कर दो। और जो हम लोग debugger है यहाँ से हटा के सीधा यहाँ पर लगा देते हैं, एक बार रिलोड करो, debugger वहाँ से हटा के यहाँ पर लगा देते हैं। अच्छा ये इधर लग ही नहीं रहा है, ठीक, तो अगर मेरा function कॉल नहीं किया गया तो ये लगेगा ही नहीं, ठीक, debugger वहाँ पे हम लोग लगा ही नहीं पाएंगे। तो मुझे ये function को कॉल करना होगा इसके अंदर, ठीक, यहाँ पर मैंने कॉल कर दिया, ठीक, इसके बाहर नहीं कॉल कर सकते क्योंकि ये ए चाइल्ड के अंदर ही डिफाइन है, उसके बाहर हम लोग नहीं एक्सेस कर सकते हैं, तो उसके अंदर ही मैंने कॉल कर दिया। यहाँ पर मैंने debugger लगा दिया। अब मैं अगर रिलोड करता हूँ तो इस आ, इस ए ग्रैंड चाइल्ड का मुझे scope दिख रहा है यहाँ पर, और इधर देखो Call Stack के ऊपर सारा एक के ऊपर लद गया है, ठीक, एक के ऊपर एक के ऊपर एक सारा स्टैक बन गया, इसीलिए इसका नाम होता है Call Stack. एक के ऊपर एक चढ़ गया है और फिर यहाँ पर ये क्लोजर के अंदर ये है क्लोजर दो बना है, इसने एक क्लोजर बनाया अपने अपने पेरेंट के साथ, उसका पेरेंट ये है, ठीक, अपने पेरेंट और फिर उसने अपने ग्रैंड पेरेंट के साथ बनाया। इसका सीधा पेरेंट ये है और इसका ग्रैंड पेरेंट ये है, ठीक। तो ग्रैंड पेरेंट के साथ उसने एक्स वाले वेरिएबल के साथ क्लोजर बनाया और अपने पेरेंट के साथ जेड वाले वेरिएबल के साथ क्लोजर बनाया। तो ये हो गया इसका scope. और फिर जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूंगा एक एक function करके एंड हो जाएगा। यहाँ से देखना ये उतरता जाएगा, Call Stack से नीचे उतरता जाएगा, उतरता या खत्म होता चला जाएगा और उसका जो भी scope था सब कुछ खत्म हो जाएगा, ठीक। इस इस केस में क्लोजर भी खत्म हो चुका है क्योंकि हम लोग उसको यूज नहीं कर रहे हैं, कहीं सेव नहीं कर रहे हैं, ठीक। तो क्लोजर वाला scope भी खत्म हो गया। और ये देखो सारे सारे मतलब जो भी Call Stack के ऊपर थे हमारे function सारे खत्म हो गए हैं एक एक करके। और अभी मैं प्ले कर देता हूँ तो हमारा ग्लोबल भी खत्म हो गया सब कुछ, ठीक। अगर मैं इसको करता तो दूसरे javascript के नेटिव कोड के अंदर ले जाता, फिर उस बताता कि उसमें क्या है, कुछ समझ ही नहीं आता उसके अंदर, तो वहाँ नहीं जाना है, उससे दूर ही रहो। तो कुछ ऐसे काम करता है ये, ठीक। तो अगर आपको रिकर्जन, ठीक, रिकर्जन एक ऐसा टॉपिक होता है जो कि लोग काफ़ी देख के डरते हैं, काफ़ी वो आ, मतलब एक के अंदर एक function कॉल होता जाता है। तो यहाँ पर यहाँ पर आ, क्या होता है उसमें एक function के अंदर खुद को ही कॉल किया जाता है, तो ये ऊपर ऊपर ऐसे जाता चला जाता है, ठीक, मतलब एक के अंदर एक के अंदर एक ऐसे होता है। तो अगर मैं एक काम करूं यहाँ पर, तो अभी इन सबको कमेंट कर देते हैं, ठीक ठीक, अभी इन सबको कमेंट कर देते हैं। आपको आ, समझ आ गया होगा कि कैसे हमारा Call Stack काम कर रहा है, ठीक। एक मैं रिकर्सिव function बना के दिखाता हूँ, function, तो ये मैंने एक function बना दिया है, ठीक। अब मैं इस, अच्छा इसको मुझे, इसको भी मुझे कमेंट करना पड़ेगा, यहाँ पर मैं डाल के इसको भी कमेंट कर देता हूँ, कंट्रोल स्लैश कमेंट हो गया। हाँ, ये रिकर्सिव function है। अब इसको मैं इसी के अंदर कॉल कर लेता हूँ। तो अभी देखना भाई, ऐसा कभी करना मत, तो ब्राउज़र तुम्हारा अटक जाएगा। तो यहाँ पर कर दिया अभी मैंने, तो अभी तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी मैं रिलोड करता हूँ, एकदम मस्त चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअल में ये function कॉल ही नहीं हुआ फर्स्ट टाइम, तो मुझे फर्स्ट टाइम कॉल करना पड़ेगा। जैसे ही मैं कॉल करूंगा ये खुद को कॉल करता जाएगा, कॉल करता जाएगा, कॉल करता जाएगा। तो देखो क्या क्या होगा, एक बार इमेजिन करो, ये function कॉल होगा, ये function कॉल हुआ, ठीक, उसने console लॉग किया। आ, यहाँ पर अगर मैं लिख देता हूँ, अभी मैं लिखूंगा नहीं, मेरा ब्राउजर हैंग कर जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर आ, आ, ये console लॉग होगा, फिर से ये खुद function को कॉल करेगा, ठीक। अब जब ये खुद को कॉल करेगा तो फिर से console लॉग होगा, फिर से खुद को कॉल करेगा, तो ये एक के बाद एक के बाद एक के बाद Call Stack के ऊपर खुद चढ़ता चला जाएगा, ठीक। उसका मतलब उसका एक कॉपी बनता चला जाएगा एक के बाद एक ऊपर, तो ये ऊपर बस चढ़ता चला जाएगा, उतरने का कोई ज़रूरी <laughs> ज़रिया ही नहीं है इसमें। तो अगर मैं यहाँ पर एक बार पेस्ट करके मैं फटाक से आके यहाँ पर दिखाता हूँ, तो देखो ये devtools है, अभी ये बचा रहा है, ठीक। तो devtools, devtools में बोल रहा हूँ, debugger है, ये हमें बचा रहा है। लेकिन अगर मैं ये करके आगे बढ़ता हूँ तो अभी देखना, तो मैं इसको क्लिक करते जाओ, क्लिक करते जाओ, क्लिक करते जाओ, ये बढ़ता जा रहा है। क्या हो रहा है, हम लोग जैसे इस लाइन पे आते हैं ये खुद को कॉल कर लेता है, और जैसे ही खुद को कॉल करता है तो जब भी एक function के अंदर कोई भी function दूसरा कॉल होता है तो वो Call Stack के ऊपर चला जाता है। तो वही यहाँ पर हो रहा है, Call Stack के ऊपर खुद ये आता चला जा रहा है, ठीक। ये कभी भी एंड नहीं हो सकता। अगर मैं इसको प्ले कर दूं तब देखना क्या होता है, कोई एरर आएगी हमारे console में, वो देखते हैं क्या। और ये देखो console लॉग ये प्रिंट हो रहा है इतनी बार, राइट। तो अगर मैं यहाँ पर इसको प्ले कर देता हूँ, अरे ये बार बार आ रहा है, इस devtools को ही रिमूव कर देते हैं, devtools बोल रहा हूँ, debugger को मैं रिमूव करके मैं प्ले करता हूँ, तब देखना क्या हो रहा है। यहाँ पर आओगे, नहीं इधर ही एरर दिखा दिया इसने, यहाँ पर हवर करोगे अगर, आजा, ये एरर यहाँ पर नहीं दिखा रहा है, इधर आ जाओगे तो ये देखो maximum call stack size exceeded. तो ये क्या होता है, यही होता है स्टैक ओवरफ्लो। हमारा जो स्टैक था ना, ये Call Stack था यहाँ पर, यहाँ पर अभी तो एम्प्टी दिखा रहा है क्योंकि हमारा प्रोग्राम क्रैश कर चुका है। तो हमारा जो Call Stack था ये ओवरफ्लो हो चुका है, तो इसी को बोलते हैं स्टैक ओवरफ्लो, और इसी के नाम से वेबसाइट हम लोग रोज यूज करते हैं स्टैक ओवरफ्लो, तो यही है, ठीक। तो ऐसे तुम स्टैक ओवरफ्लो अपने प्रोग्राम में करवा सकते हो, जो कि बहुत ख़राब चीज़ होती है, इसको तुम्हें करना नहीं चाहिए। तुम्हें पता होना चाहिए कि ये होता है स्टैक स्टैक ओवरफ्लो तुम्हारे प्रोग्राम में होता है, अगर Call Stack तुम्हारी बहुत ज़्यादा उठ जाती है ऊपर। तो ये कुछ इसकी लिमिट होगी इलेवन थाउजेंड इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, इलेवन थाउजेंड है, ठीक। तो हाँ इलेवन थाउजेंड टाइम इसने इस, इसको हाई को कॉल किया। अच्छा उसके अलावा भी इसने किया है यहाँ पर, ठीक। तो कुछ उसकी लिमिट है, उसके बाद वो Call Stack से एक्सीड कर देता है, ठीक, और फिर एरर दे देता है। तो हाँ यहाँ पर हैंग नहीं किया, तो कभी कभी हैंग हैंग भी कर देता है, ठीक। लेकिन अब ब्राउज़र थोड़ा स्मार्ट हो गया है तो उसको समझ आ जाती है कि और ज़्यादा नहीं कॉल करवाना, इसको एरर दिखा देते हैं, ठीक। तो अब उसको एरर हैंडलिंग यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया गया है, ठीक। देखो यहाँ पर ये चल रहा है, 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 ये ये इलेवन थाउजेंड ही है, ठीक। इलेवन थाउजेंड टाइम ये कॉल होता है। ये हो सकता है ब्राउज़र टू ब्राउज़र या डिवाइस टू डिवाइस डिफर करे, मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन ये एक लिमिट के बाद बहुत ज़्यादा जब Call Stack के ऊपर हमारे ये आ जाता है, हमारे Call Stack में बहुत ज़्यादा वो आ जाता है, तब ये एरर दे देता है, ठीक।
तो ये तो हो गया हमारा रिकर्सिव function कैसे काम करता है और कैसे Call Stack के ऊपर एक के बाद एक function आता चला जाता है, ठीक। ये अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है कैसे काम कर रहा है, कैसे मतलब एक के ऊपर एक आ रहा है, तो आप अगर आपको अभी जानना है तो akshay saini की वीडियो जाके देख लो, ठीक। अगर आपको हिंदी में जानना है तो मैं फ्यूचर में javascript की पूरी सीरीज लेके आऊँगा, उसमें मैं हर एक चीज़ in depth in detail सब कुछ समझाऊंगा, ठीक। तो यहाँ पर मैं मेरा फंक मेरा यहाँ पर function में बोलने जा रहा था, मेरा मोटिव ये नहीं है आपको ये समझाना Call Stack या वो आ, क्या बोलते हैं scope समझाना है, कैसे function कॉल होता है, कैसे उसके अलग अलग स्कोप्स होते हैं। यहाँ पर मुझे डेव टूल समझाना है, ठीक। तो devtools का यूज़ करके कैसे विजुअलाइज करना है वो सब चीज़ों को, ठीक। तो मैं ऑलरेडी वो चीज़ पता होना चाहिए, यहाँ पर मैं विजुअलाइज करना दिखा रहा हूँ, ठीक। तो अगर नहीं समझ आ रहा है तो कोई बात नहीं, क्योंकि मैं वो उस चीज़ को नहीं समझा रहा हूँ, ठीक। उस चीज़ को मैं जब समझाऊंगा तो समझ आएगा <laughs> मतलब पूरी गारंटी है समझ आएगा। अभी मैं उस चीज़ को नहीं समझा रहा हूँ तो इसलिए हो सकता ना समझ आ रहा हो। तो हाँ, तो ये हो गया, ठीक। तो अब अगर मुझे कुछ भी डीबग करना है, ठीक, तो अगर मैं इस ऊपर वाले प्रोग्राम को ऐसे करूँगा, ठीक, अगर मान लो तुम्हें देखना है इस पर्टिकुलर मोमेंट पर, जैसे ये x है, x तो अभी ये तो यहाँ पर सीधा साफ साफ वैल्यू डिक्लेयर कर दी गई है, ठीक। लेकिन कई बार क्या होता है function को कॉल किया जाता है, उसके थ्रू वैल्यूज हम लोग पास करते हैं, तो तुम वहाँ पर debugger रख के, ठीक, मैंने जैसे कि यहाँ पर debugger रख दिया, ठीक, और मैंने कंट्रोल आर किया तो उस function को कहीं पर कॉल किया गया होगा। जैसे मान लो मैं ये z को यहाँ पर एज अ वो एज अ क्या बोलते हैं आर्ग्यूमेंट, एज अ आर्ग्यूमेंट अगर एक्सेप्ट कर रहा होता, ठीक, तो यहाँ पर यहाँ पर मतलब उसकी वैल्यू सीधा ऐसे डिफाइन नहीं होती, मुझे दिखती नहीं, ठीक। तो यहाँ पर मैं अगर हवर करूँगा तो मुझे उसकी वैल्यू भी दिख सकती है। जैसे यहाँ पर अभी अनडिफाइंड है, नेक्स्ट लाइन में जैसे जाऊँगा तो इसकी वैल्यू होगी एट, ठीक, यहाँ पर ये एट असाइन हो गया है। तो ऐसे ही यहाँ पर ये x की वैल्यू फाइव है, z की वैल्यू सेवन है, इस इस पे हवर करोगे तो उसकी वैल्यू एट है, ठीक। अगर तुम पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर वेरिएबल की वैल्यू को तुम ट्रैक करना चाहते हो कि जैसे ही वो वेरिएबल आएगा तुम्हें दिखेगा इस, आ, तो यहाँ पर यहाँ पर तुम उस वेरिएबल का नाम लिख सकते हो। जैसे यहाँ पर अगर z लिख दोगे तो ये बताएगा यहाँ पर इस पर्टिकुलर लाइन पर, इस पर्टिकुलर लाइन नंबर पर z की वैल्यू क्या है, ठीक। जैसे कि अगर तुम इसको फिर से रिलोड करो एक बार, और यहाँ पर यहाँ पर मैं ये debugger रख देता हूँ, तो यहाँ पर ये बोल रहा है z is not available, क्योंकि इधर नहीं डिफाइंड है, ठीक। लेकिन तुम जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे और ये तुम्हारा function कॉल होगा जहाँ पर जैसे ही z अवेलेबल होगा, ठीक, देखो जैसे ही z अवेलेबल हुआ यहाँ पर आ गया, Z की वैल्यू आ गई सेवन, ठीक। तो यहाँ से वॉच वॉच पे क्लिक करके तुम किसी भी वैल्यू को देख सकते हो। नॉर्मली इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स हैं तो लिख सकते हो, नहीं तो सीधा यहीं पर हवर करोगे तुम्हें वैल्यू दिख जाएगी, वॉच में लिखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक। तो ये तो हो गया हमारा Call Stack और ये scope वाला टैब, ठीक। अब आ, ये हमने समझ लिया कि हमारा कोड कैसे एक्चुअल में काम कर रहा है, कैसे ये scope हमारे इसमें आ रहा है devtools में, कैसे Call Stack आ रहा है, कैसे Call Stack जा रहा है, कैसे हमारा ये scope भी डिलीट हो जाता है जैसे ही Call Stack जाता है। तो अब हम लोग कुछ और debugging की टिप्स देखते हैं। तो जैसे स्टार्टिंग में जो मेरा वो था, आ, इसको मैं पूरे को अगर कमेंट कर दूं, पूरे को मैं कमेंट कर देता हूं और यहाँ पर index.html में आकर इन दोनों स्क्रिप्ट फाइल्स को अनकमेंट करता हूं, तब और इसको मतलब हटा दो, debugger को, को हटा दो कहीं भी, ठीक। तो हाँ, तो फिर आ, ये क्या हो रहा है, अब अब देखो हमारा ये बगी कोड आ गया है। अगर इस पे जाके देखेंगे तो ये अभी एक एक सेकेंड एक सेकेंड मुझे एक सेकेंड देना, यहाँ से मैं इस इसको हटा देता हूँ, ठीक। तो मैंने यहाँ पर ये अपनी ये बगी इस तो मैंने यहाँ पर ये दोनों स्क्रिप्ट फाइल्स को अनकमेंट कर दिया है, ठीक। अब अगर मैं यहाँ पर आके कंट्रोल आर करता हूँ, रिलोड करता हूँ, कहाँ गया ये, रिलोड करता हूँ तो ये मेरा बगी कोड यहाँ पर आ चुका है, ठीक। अगर मैं यहाँ पर मैंने एक बार क्लिक किया, ठीक, फिर मैंने अगर दूसरी बार क्लिक किया तो मेरा रिमूव हो रहा है, वो रिमूव हो गया, गायब हो गया, ठीक। तो मेरा बगी कोड आ गया है। अब इसको तुम्हें अगर फाइंड करना है कि क्या ये क्यों रिमूव हो रहा है, कैसे रिमूव हो रहा है, अगर तुम लोग नोटिस करोगे तो यहाँ पर भी क्लिक कर रहा हूँ तो रिमूव हो रहा है, ठीक। कहीं भी क्लिक करोगे, अगर यहाँ पर भी क्लिक करोगे दो बार तो ये रिमूव हो रहा है। तो ये एक्चुअल में कैसे काम कर रहा है, कैसे रिमूव हो रहा है और कहाँ पे है एरर, ठीक। तो अभी मैंने स्टार्टिंग में ही दिखा दी थी, ठीक, मतलब तुरंत करके, लेकिन अभी हम लोग एकदम डिटेल में देखेंगे कि ये कैसे रिमूव हो रहा है, कैसे काम कर रहा है और कैसे हम लोग devtools का यूज़ करके तुरंत हम लोग फाइंड कर सकते हैं कि कहाँ पर एरर है। तो अगर तुम किसी बड़ी कंपनी के लिए काम कर रहे हो तो कंपनी में एक दो फाइल नहीं होती, दो तीन फाइल जैसे यहाँ पर ऐसी फाइल नहीं, फाइल्स नहीं होती हैं, वहाँ पर हो सकता है कई सारी फाइल्स हों और फिर उसके बाद कई लाइब्रेरी की फाइल्स हो सकती हैं, मतलब अलग अलग लाइब्रेरीज यूज़ करते हैं तो उसकी भी अलग अलग फाइल्स हो सकती हैं। तो अगर एक एक फाइल में ढूंढने जाओगे तब तो हो गया कल्याण तुम्हारा, है, कभी मिलेगा नहीं और एकदम से फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, कभी एरर मिलेगी नहीं, ठीक। लेकिन तुम देखो यहाँ पर आ, आ, तुम इससे कंक्लूजन लगा सकते हो, यहाँ पर अगर क्लिक कर रहे हो तो तुम ये कंक्लूजन लगा सकते हो कि अच्छा ये क्लिक करने पर हो रहा है, ठीक। तो कोई इवेंट फायर हो रहा है, उस इवेंट के फायर होने पर ये हमारा गायब हो रहा है, ठीक, रिमूव हो रहा है। तो javascript में कुछ ऐसा कोड लिखा गया है जो कि किसी इवेंट को ट्रिगर कर रहा है और वो क्लिक इवेंट है क्योंकि हम लोग क्लिक कर रहे हैं, ठीक। तो अगर यहाँ पर आओगे, ठीक, यहाँ पर आओगे तो तुम्हें इवेंट लिसनर्स का एक एक इवेंट लिसनर्स का एक टैब मिलेगा सीधा, ठीक। यहाँ पर Event Listeners Breakpoint मिलेगा और उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। देखो क्लिप बोर्ड, मतलब इसमें से कोई भी, जैसे javascript में इवेंट होता है ना, ऐड इवेंट लिसनर करके करते हैं, कोई भी इवेंट जब हमारे वेब पेज पे परफॉर्म होगा तो ये पर, तुरंत रुक जाएगा, ठीक। अगर यहाँ पर टिक कर दोगे तो जैसे यहाँ पर माउस के ऊपर अगर हम लोग आ जाएं और माउस के अंदर इतने सारे इवेंट्स हैं, अगर सीधा इस पर टिक कर दोगे तो सारा टिक हो जाएगा। तो इसके अंदर जो भी इवेंट परफॉर्म होगा, इसमें से अगर कोई भी इवेंट परफॉर्म हो रहा है तो वहां पर रुक जाएगा। तो इस केस में हमें लग रहा है कि क्लिक पे ये रुक रहा है, लेकिन अगर तुम्हें डाउट है तो इस पे इस पे भी सेलेक्ट कर दो, पूरे पे सेलेक्ट कर दो। अगर तुम्हें और भी डाउट है तो सब पे सेलेक्ट कर दो, ठीक। तो जहां रुकना होगा वहां रुक जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हमें लग रहा है कि माउस से क्लिक होने पर या माउस अप होने पर या माउस डाउन होने पर कुछ तो हो रहा है। तो मैंने इस माउस के सारे जो भी क्या बोलते हैं इसको, माउस वाले सारे इवेंट्स को मैंने यहाँ पर चेक कर दिया, ठीक। तो जब माउस का कोई भी इवेंट होगा हमारे ब्राउजर पर, अगर मैं फिर से रिलोड करता हूँ, माउस का जैसे ही इवेंट होगा, देखना मेरा कोड यहाँ पर आके रुक गया है, कहीं तो आके रुका है, ठीक। तो अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर अभी ये हमारे कोड के अंदर नहीं जा आके रुका है, ये बहुत सारे और भी कोड्स हैं यहाँ पर आके रुका है। तो ये हो सकता है थोड़ा कंफ्यूजन, क्योंकि यहाँ पर मेरे और भी एक्सटेंशंस इंस्टॉल हैं, ठीक। तो वो एक्सटेंशन का भी कोड होता है यहाँ पर। तो इसीलिए अगर तुम Debugging कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो तो तुम्हें अपने इस वाले जो भी यूज़र है उसमें तो नहीं करना है, तुम्हें करना है इनकॉग्निटो टैब में। यहाँ पर एक्सटेंशंस डिसेबल्ड होते हैं बाय डिफॉल्ट जब तक कि तुम इनेबल नहीं करते हो। तो मैं फिर से यहाँ पर इंस्पेक्ट वाला खोलता हूँ और इसको साइड में कर लेते हैं, ठीक, क्योंकि अब हमें बहुत बड़ी स्क्रीन की ज़रूरत नहीं है। स्टार्टिंग में सब कुछ दिखाना था, scope और वो क्या बोलते हैं उसको, मैं भूल जाता हूँ हर बार यार, Call Stack सब कुछ दिखाना था, इसीलिए मैं आ, मैंने उसको एकदम से बड़ा किया था। अभी उतना बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं ये बता रहा था कि एक्सटेंशंस की भी javascript फाइल्स होती हैं, उसमें भी इवेंट्स लगे होते हैं। तो हो सकता है तुम अगर कोई भी इवेंट परफॉर्म करो तो पहले जावा वो एक्सटेंशन का कोड आ जाएगा, तो उस पर तुम्हारा पॉज हो जाएगा, ठीक। तो अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ और फिर यहाँ पर ये थोड़ा सा उसका लेआउट चेंज हो गया, स्पेस नहीं होता है तो ये नीचे आ जाता है। ये चीज़ देखो, जब बड़ा होता है हमारी विंडो तो ये इधर आ जाता है राइट साइड में, नहीं तो नीचे आ जाता है। तो इधर तुम्हें नीचे मिलेगा, इधर ये Event Listener Breakpoint. फिर से मैं माउस पे क्लिक करता हूँ अगर, और कहीं भी क्लिक करता हूँ तो अब देखना अभी भी ये आ रहा है। ये एक्सटेंशन का नहीं, ये शायद javascript का खुद का है, लेकिन फिर भी अगर तुम डिबग कर रहे हो तो तुम्हें प्रेफर करना है इनकॉग्निटो में ही तुम डिबग करो, ताकि और भी एक्स्ट्रा फाइल्स ना आ सकें। तो यहाँ से हाँ, तो यहाँ पर देखो यहाँ पे मैंने किया तो ये हमारे फाइल के अंदर नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये किसी उस इवेंट के ऊपर जा रहा है जो कि माउस डाउन इवेंट है और ये हमारे हमारे फाइल के अंदर नहीं इम्प्लीमेंट है, ठीक। तो इसको अनटिक कर दो, यानी कि ये, ये हमारे फाइल के अंदर नहीं है तो इसको हटा दो, ठीक। अभी फिर से मैं रिलोड करता हूँ, फिर से मैं क्लिक करता हूँ, तो अब देखो ये हमारे मैटर js फाइल के अंदर आ गया है, ठीक। तो बस वही एक एक्स्ट्रा था जो माउस डाउन था, वही ये पहले आ रहा था। ये कुछ javascript का खुद का रहा होगा, या यहाँ पर भी हो सकता है कोई एक्सटेंशन एक्टिवेट हो। मैंने एक्टिवेट किया था कभी एक एक्सटेंशन, या हाँ ये देखो यू ब्लॉक ऑरिजिन, इसको मैंने एक्टिवेट किया था, तो हो सकता है इसकी फाइल्स हो, ठीक। तो आ, तो तुम्हें ऐसे अनटिक करके देखना अगर तुम्हारी फाइल्स नहीं आ रही हैं, ठीक। अगर तुम्हें ऑलरेडी काफ़ी कंफर्म हो कि एक क्लिक इवेंट है तो एक ही सेलेक्ट करो, ज़्यादा सेलेक्ट करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर देखो क्लिक इवेंट पे आके रुका है, तो यानी कि इसका मतलब ये है कि क्लिक इवेंट कोई फायर हो रहा है जिसकी वजह से हमारा ये जो भी कोड है ये रन हो रहा है, ठीक। यहाँ पर तो ये देखो ये मैंने कुछ कोड लिखा है ये, अब इसको तुम समझ लो तो अच्छी बात है, ठीक, नहीं तो अभी मैं समझाता हूँ, ठीक। तो यहाँ से एक बार चल के इसको सारे को अनटिक करके यहाँ पे क्लिक पे सेलेक्ट कर देते हैं ताकि और भी कोई कंफ्यूजन ना क्रिएट हो और भी फाइल्स ना खुल जाए यहाँ पर। तो फिर से मैं इस पर क्लिक इवेंट परफॉर्म करूँगा, तो देखना मैं क्लिक इवेंट परफॉर्म करता हूँ, ये तुरंत कुछ नहीं होगा, ठीक, तुरंत कुछ नहीं होगा। तो मैंने आ, ये किया, तुरंत कुछ भी रिमूव नहीं हुआ, यहाँ पर आके रुक गया। तो यहाँ पर देखो दिस क्या है, तो दिस है बॉडी हमारी, ठीक। तो दिस क्या है, बॉडी है। और फिर दिस डॉट फर्स्ट चाइल्ड में कर रहा हूं, तो फर्स्ट चाइल्ड क्या है, एक टेक्स्ट नोड है। तो अगर मैं यहां पर console में चल के आपको दिखाऊं, डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी, ठीक, डॉट चाइल्ड नोड्स, ठीक, C H I L D, क्या स्पेलिंग गलत है, ठीक, एच नहीं लिखा, ठीक, अरे यार अब सही हो गई है जैसे, ठीक, फिर से लिखता हूँ C H I L D nodes, ठीक। तो body dot document dot body dot child node करोगे तो तुम्हें देखो क्या दिख रहा है यहाँ पर, ये उसके बॉडी के जितने भी चाइल्ड नोड्स हैं। अब नोड्स क्या होते हैं ये भी हम लोग अभी आपको अगर नहीं पता है तो इस वीडियो में मैं नहीं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, आप खुद से स्टडी करिए, नहीं तो कभी भी नई वीडियो में मैं बता दूंगा। थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक। तो देखो फर्स्ट है ये टेक्स्ट नोड, ठीक। तो अगर इसको ओपन करोगे तो ये दिखा रहा है बैक स्लैश एन, तो आपने पढ़ा होगा कि बैक स्लैश एन क्या करता है, एंटर का काम करता है, ठीक। बैक स्लैश एन की न्यू लाइन, ये न्यू लाइन वाला ये इसका मैं नाम भूल गया, इसको कुछ बोलते हैं, ठीक। तो ये न्यू लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। और फिर उसके बाद है हमारा एच वन, फिर से उसके बाद एक न्यू लाइन है, यहाँ पर अगर ओपन करोगे तो ये न्यू लाइन कहाँ से आ रहा है, क्यों आ रहा है, ठीक। हमारे इसके अंदर चाइल्ड तो हमारे अगर देखें तो अगर एच टी एम एल के अंदर चल के देखेंगे तो यहाँ पर चाइल्ड एक है, दो है, तीन है, तीन ही चाइल्ड होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर इलेवन चाइल्ड्स हैं। ऐसा क्यों है? उसमें ये टेक्स्ट नोड है बार बार, ठीक। तो पहले तो ये समझ लेते हैं टेक्स्ट नोड क्या है। तो देखो जैसे मैंने बॉडी लिखा ना, उसके बाद मैंने एंटर दबाया, अगर मैं एक बार और एंटर दबा देता हूँ तो अभी देखना वहाँ पर दो टेक्स्ट नोड हो जाएंगे। अभी यहाँ पर मैं रिलोड करता हूँ और मैं इसको कर देता हूँ तो यहाँ पर दो तो नहीं हुआ, ठीक, वो बाय डिफॉल्ट एक रिमूव कर देता है, ठीक, ज़्यादा ही कॉन्फिडेंट था मैं, तो यहाँ से एक इसने रिमूव कर दिया, ठीक। तो कोई बात नहीं, यहाँ पर अगर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, यहाँ से ये स्पेस भी डिलीट कर देता हूँ, तो अभी देखना यहाँ से अभी मुझे पक्का पता है, ठीक, मैं पक्का कॉन्फिडेंट हूँ, यहाँ से जो फर्स्ट वाला टेक्स्ट नोड था वो गायब हो जाएगा। अभी अगर रिलोड करेंगे, अप एरो दबाएंगे, देखो गायब हो गया, फर्स्ट वाला जो टेक्स्ट नोड था वो गायब हो गया। तो जो भी ये चाइल्ड नोड्स होते हैं ना, उसमें जो भी न्यू लाइन हम लोग एंटर करते हैं एक्स्ट्रा, या अगर स्पेस भी दे देते हैं तो वो सारा कंसिडर होता है। अगर मैंने स्पेस दे दिया तो देखो टेक्स्ट नोड फिर से आ गया, यहाँ पर यह है स्पेस, ठीक, तो यहाँ पर डेटा में ये स्पेस दिखा रहा है, तो ये होता है टेक्स्ट नोड। हम लोग अगर कुछ नहीं देंगे तब कुछ नहीं रहेगा, टेक्स्ट नोड तब वहाँ से गायब हो जाएगा यहाँ से, ठीक। तो ऐसे ही अगर तुम यहाँ से भी इधर से भी इसको गायब कर दोगे तो यहाँ से भी टेक्स्ट नोड जो है वो गायब हो जाएगा, ठीक। तो नोड समझ आ गया, ठीक। यहाँ पर देखो ये, ये एच वन के बाद सीधा इनपुट आ गया है तुरंत। अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो एच वन के बाद सीधा इनपुट नहीं है, एक टेक्स्ट नोड फिर इनपुट है, ठीक। और वो टेक्स्ट नोड क्या है, न्यू लाइन है, बैक स्लैश एन, ठीक। तो ये टेक्स्ट नोड समझ आ गया। अब ये नोड क्या होते हैं, एलिमेंट्स क्या होते हैं, क्या डिफरेंस होता है, ये सब कुछ मैं javascript में समझाऊंगा, ठीक। इस पे तो akshay saini ने भी वीडियो नहीं बनाया है, मैं ही बनाऊंगा। तो चलो ठीक, तो इसको अभी देखो क्या हो रहा है, ठीक। जब मैं फर्स्ट चाइल्ड करता हूँ, ठीक, document dot body dot first child, तो मुझे ये टेक्स्ट नोड दे रहा है, फर्स्ट वाला टेक्स्ट नोड दे रहा है, ठीक, यानी कि जो फर्स्ट न्यू लाइन थी वो दे रहा है मुझे, ठीक। यहाँ पर तो यहाँ पर जो हमारा कोड था कहाँ गया, ये devtools के अंदर अगर आएंगे, ये हट जा, ठीक, रिलोड, ये कौन सा खोल लिया, वही तो है, ठीक, नहीं इधर है, इधर है, इधर है, हाँ। तो यहाँ पर अगर फिर इस ये किसका devtools है, उसी का है, इसको क्लोज कर देते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं, कंफ्यूजन है। अच्छा ये इनकॉग्निटो में मैंने खोला था वो वाला, दूसरा वाला, ठीक, तो ये बाद वाला है मैंने खोला था। तो हम अपने इस पे आ जाते हैं, ठीक। तो दिस डॉट फर्स्ट चाइल्ड, तो दिस यहाँ पर क्या था, बॉडी था। यहाँ पर अगर फिर से मैं breakpoint लगाऊं, breakpoint ऑलरेडी लगा है, तो मैं यहाँ पर अगर क्लिक करता हूँ तब ये देखो ये ऑलरेडी ये यहाँ पर आके रुक चुका है। और अगर दिस पे हवर करोगे तो ये दिखा रहा है बॉडी है, ठीक। और यहाँ पर अगर स्क्रॉल करके जाओगे तो यहाँ पर इसका फर्स्ट चाइल्ड दिखाएगा क्या है, तो देखो चाइल्ड नोट्स भी दिखा रहा है यहाँ पर, चाइल्ड नोट्स हैं ये इलेवन, ठीक, उसमें से फर्स्ट है टेक्स्ट, ठीक। तो जो चाइल्ड, जो फर्स्ट चाइल्ड है ना, फर्स्ट चाइल्ड कहाँ गया, फर्स्ट चाइल्ड वो है टेक्स्ट नोड, ठीक। एक होता है फर्स्ट चाइल्ड एलिमेंट, तो ये एलिमेंट को दिखाता है, ये एच वन है फर्स्ट चाइल्ड एलिमेंट, लेकिन फर्स्ट चाइल्ड जो है वो टेक्स्ट नोड को दे रहा है, ठीक, टेक्स्ट नोड को सेलेक्ट करके दे रहा है हमें, तो ये टेक्स्ट नोड है, ठीक। तो फर्स्ट टाइम जब हम लोग क्लिक करते हैं तब कुछ नहीं होता है, तो हमें दिखता कुछ नहीं है, लेकिन होता है वो वो टेक्स्ट नोड रिमूव हो जाता है, ठीक। तो जैसे अभी मैंने फर्स्ट टाइम एक बार क्लिक कर दिया, ठीक, तो यहाँ से टेक्स्ट नोड रिमूव हो चुका है। फिर अभी मैं दोबारा अगर क्लिक करूंगा तब इस पे देखना बॉडी पे आ, ये दिस पे आ जाओ, दिस, अरे यार दिस पे हवर हो जा, हाँ ये बॉडी आ गया। अब यहाँ पर अगर आके देखोगे तो ये टेक्स्ट नोड रिमूव हो चुका है, जो न्यू लाइन था वो रिमूव हो चुका है, और ये यहाँ पर अभी ये एच वन आ गया, फर्स्ट जो है वो एच वन है, ठीक। और यहाँ पर इलेवन था, अब टेन ही बचा है। और यहाँ पर भी कहाँ गया चाइल्ड एलिमेंट, फर्स्ट चाइल्ड कहाँ गया ये, हाँ ये फर्स्ट चाइल्ड अब ये चेंज होके हो गया एच वन, ठीक। तो अब जब हम लोग रिमूव करेंगे तो यहाँ पर देखो फर्स्ट चाइल्ड एच वन है और एच वन रिमूव हो जाएगा इससे। तो इसको मैं प्ले करूंगा, मेरा कोड नॉर्मली एग्जीक्यूट होगा और ये मेरा एच वन गायब हो गया। समझ आ रहा है कैसे काम कर रहा है? तो ऐसे तुम devtools का यूज करके Debugging कर सकते हो और देख सकते हो कि कैसे हमारा कोड एग्जीक्यूट हो रहा है और चीज़ों को अंजाम दे रहा है, यानी कि डिलीट कर रहा है, जो भी कर रहा है वो कैसे कर रहा है, ठीक। तो अगर मैं फिर से क्लिक करता हूँ तो क्या होता है, देखो अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, कर रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने ये बॉडी पर इवेंट लिसनर लगाया है। और बॉडी कहाँ तक है, बॉडी की हाइट यहीं तक है। यहाँ पर आओगे तो पूरे मेरा जो एच टी एम एल पेज है उसकी हाइट यहीं तक है, ठीक। यहाँ पर बॉडी पर आ जाओगे तो बॉडी की हाइट यहीं तक है, तो इसीलिए मैं नीचे क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा है, ठीक, क्योंकि इवेंट लिसनर लगा है बॉडी के ऊपर। तो फिर से आ जाओ यहाँ पर, तो यहाँ पर फिर से बॉडी के ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक किया फिर से आ गया। और फिर से बॉडी के ऊपर हवर करोगे अगर, मतलब दिस के ऊपर हवर करोगे तो दिस की वैल्यू है बॉडी, ठीक, दिस है बॉडी। और फिर से अब यहाँ पर एक और कम हो गया, नाइन हो गया है, ठीक। तो अभी ये फिर से टेक्स्ट एक बार रिमूव होगा जो जो कि न्यू लाइन है। तो अगर हम लोग सारी न्यू लाइंस को हटा दें तो क्या होगा, वहां पर जो न्यू लाइन है, मतलब यहाँ पर जितनी भी ये न्यू लाइन आ रही है, ठीक, इन सबको हटा देते हैं। अगर यहाँ से भी इसको हटा दो तब क्या होगा, तब एक बार चलो चल के देखते हैं, देखने में कोई अंतर नहीं है, ठीक, मैं देखने में कुछ भी नहीं नया लग रहा है, हम हमें सब कुछ नॉर्मल लग रहा है देखने में। लेकिन अभी देखना, मैं क्लिक करूंगा अब देखना, ये दिस पे हवर करोगे, यहाँ पे चाइल्ड नोट्स में जाओगे तो यहाँ पे सेवन ही है, ठीक। मैं हमने चार, सात चार ग्यारह होता है ना, हमने चार न्यू लाइंस को हटा दिया है यहाँ से, ठीक। अब मेरा एच वन है सीधा, ठीक। और यहाँ पर अभी अगर एग्जीक्यूट कर दूंगा इसको तो मेरा एच वन हट जाएगा। एक ही बार मैंने क्लिक किया, हट जाएगा ये, ठीक। तो इसको एक बार फिर से रिलोड कर देते हैं। तो ऐसे ही आपको खुद से ही डिबग करना है, खुद से कोड को पॉज करना है, अलग अलग breakpoints लगाने हैं, वहाँ पे फिर जाके देखनी है उसकी करंट वैल्यू क्या है उस पर हवर करके। ठीक, जैसे अभी हम हवर कर रहे थे बॉडी के अंदर सारी उसकी वैल्यूज़ और प्रॉपर्टीज़ देख रहे थे, तो ऐसे आप लोग खुद से करके देख सकते हैं। आप खुद के प्रोग्राम में देखिए और आप खुद से डिबग करिए, उसकी एक्सरसाइजेस करिए, जैसे कि आप प्रैक्टिस करें। अगर आप चाहते हैं कि debugging कुछ ऐसे क्वेश्चंस मिल जाएं, ठीक, तो गूगल पे सर्च करिए, जैसे अभी मैं करके दिखाता हूँ। एक javascript javascript debugging exercises, ठीक, ऐसे सर्च किया मैंने, देखो ये रिदम स्कूल कोई है, यहाँ इनका कुछ आ गया है क्वेश्चंस, ठीक। तो तुम्हें ये देखो, इसको पढ़ो, ठीक, इसमें कुछ ब्रोकन पार्ट है, एक ब्रोकन कोड है, इसको फिक्स करना है। तो स्टार्टिंग में कुछ इजी इजी क्वेश्चंस रहेंगे, फिर आगे चल के हो सकता है डिफिकल्ट क्वेश्चंस आ जाएं, ठीक। तो उसको debugging debugging का यूज़ करके तुम कर सकते हो, debugger टूल का यूज़ करके जो हम लोगों ने इस वीडियो में सीखा है उसका यूज़ करके, ठीक। फिर ये देखो education launch code dot O R G है, यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, यहाँ पर सिंटैक्स कोई सिंटैक्स एरर है, यहाँ पर भी सिंटैक्स एरर है, फिर यहाँ पर सॉल्यूशन भी है, उसका सॉल्यूशन भी जाके देख सकते हो, लेकिन तुरंत सॉल्यूशन नहीं देखना है, खुद से सॉल्व करो इसको, जो भी एरर है उसमें फिक्स करो, ठीक। यहाँ पे टिप भी दी है, तो ऐसे तुम सर्च करके कहीं से भी जाके प्रैक्टिस कर सकते हो, तुम्हें बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, वहाँ से तुम प्रैक्टिस करो। देखो मीडियम का आ गया, डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का कुछ रिजल्ट है, ठीक। तो जहाँ से भी तुम्हें क्वेश्चंस दिख जाएँ, कोई भी कोड का स्निपेट दिख जाए, उसको अपने कोड में ला के पेस्ट करो और देखो क्या एरर है, उस एरर को सॉल्व करने की कोशिश करो, तुम्हारी थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक। और प्रैक्टिस करोगे तभी एक्चुअल में समझ आएगा कैसे काम करता है। वीडियो देख के तो कुछ नहीं होगा, ठीक, एक्चुअल तुम्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी होगा, ठीक। वीडियो देख के बस आ, समझ आ जाता है चीज़ें कैसे काम करती हैं, एक्सपीरियंस तुम्हें तभी होगा जब तुम खुद से करोगे। और एडिशनल मैं तुम्हें खुद से एक एक्सरसाइज देता हूँ, तुम्हें खुद करना है, ठीक। यहाँ पर जो हमारा कोड है अभी एग्जिस्टिंग कोड, इसमें एक बग है, ठीक। अगर मैं यहाँ पे रिलोड करूँ, अभी भी एक बग है, उस बग को तो हम लोग जैसे ये तो हमें पता चल गया था कि ये डिलीट हो रहा है, ठीक, ये एलिमेंट क्लिक करने पे डिलीट हो रहा है, एक एलिमेंट एक बार क्लिक किया, एक एलिमेंट डिलीट हो गया, ठीक। अभी मैं इस पर अगर क्लिक करूँगा, ठीक, और फिर से प्ले करूँगा देखो अभी इस बार एक एलिमेंट डिलीट हुआ है, ठीक, अभी इस बार एक एलिमेंट डिलीट हुआ है, यानी कि इनपुट डिलीट हुआ है। लेकिन कभी कभी ऐसा होगा इसमें, तुम करके देखना तुम्हारे में हो रहा है कि नहीं, मेरे में तो हो रहा है, मैं इसको कर रहा हूँ तो ये दोनों डिलीट हो गया। देखो लास्ट टाइम एक ही डिलीट हुआ था, इस टाइम दोनों डिलीट हो गया। तो ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, मैंने भी अभी फिगर आउट करने की कोशिश की, लेकिन मुझे भी समझ नहीं आ रहा है। आप आप खुद से फिगर आउट करने की कोशिश करिए। अगर आपके टीम में कोई सीनियर है, आपके कंपनी में कोई सीनियर काम करता है, और अगर आपको लगता है कि वो आपको हेल्प कर सकते हैं इस इस वाले इशू को सॉल्व करने में, तो उनकी भी हेल्प लेके सॉल्व करिए और मुझे भी बताइए कि ये क्यों हो रहा है, ठीक। कभी तो ये एक एक डिलीट हो रहा है, फर्स्ट टाइम में तो एक ही डिलीट हो रहा है, ठीक, लेकिन दोबारा जब हम लोग क्लिक कर रहे हैं तो ये अभी इस बार इस पर्टिकुलर टाइम में एक ही डिलीट हुआ, लेकिन कभी कभी ये दोनों दोनों डिलीट हो जाता है, ठीक। देखो इस बार दोनों डिलीट हो गया, ठीक। तो एक चीज़ एक चीज़ मैंने और नोटिस करी, अगर तुम यहाँ पर यूज़ करके प्ले वाला बटन क्लिक करते हो तब एक भी बार कभी भी नहीं होगा, ठीक, हर बार तुम्हारा सही से काम करेगा। तीनों बटन मतलब एक बार क्लिक करने पे एक ही एलिमेंट डिलीट होगा। यहाँ पर अगर मैं फिर से करके दिखाता हूँ, वो वाली बटन नहीं टच करते हैं, ये वाली बटन टच करते हैं, तब देखना, ये वाली मैं बटन टच कर रहा हूँ, एक ही बार, एक बार में एक ही हो रहा है, ठीक। मैं कितना भी बार रिपीट करूँ ये ये प्रेडिक्टेबल है, वो वाला प्रेडिक्टेबल नहीं है, कभी आता है कभी नहीं आता है, कभी एक डिलीट हो रहा है कभी नहीं हो रहा है, तो ये बहुत ही अजीब सा है, ठीक। देखो यहाँ वाली बटन जब यूज़ कर रहा हूँ तो एक ही हो रहा है। तो ये तुम क्या करना, यहाँ से जो हमारा ये बगी कोड है इसको कॉपी कर लो, इसमें ये सारा कोड फालतू है, बस मैंने कंफ्यूज करने के लिए रखा था इतना कोड, ठीक। इसको कॉपी कर लो, एक स्क्रिप्ट डॉट js में सीधा स्क्रिप्ट वाली फाइल में एक एम्प्टी फाइल में रख दो जिसमें कि बस इतना ही हो, ठीक, केवल इतना ही हो, और तुम इसको रिमूव कर देना, ठीक, जो हमारी फालतू की फाइल्स हैं उसको रिमूव कर देना, और फिर यहाँ पे करके रिलोड करना, ठीक, और यहाँ पर देखना, एक बार मैंने क्लिक किया, फिर फिर यहाँ पे प्ले किया, और हाँ मेक श्योर करना कि यहाँ पर तुम्हारे इसमें ये इवेंट लिसनर्स के अंदर यहाँ पर क्लिक वाला ये Breakpoint सेलेक्टेड हो, ठीक, ताकि यहाँ पर आके वो debugger रुक जाए, ठीक, ये सेलेक्टेड हो, और फिर इस पर क्लिक करोगे तो ये इस बार एक ही हुआ, ठीक, इस बार एक ही हुआ। अभी कुछ ऐसा होगा कि ये दोनों डिलीट हो जाएगा। अभी इस बार एक, इस बार फिर से एक हुआ, ठीक, फिर से इसे करते रहोगे तो कभी कभी ऐसा होगा कि दोनों डिलीट हो जाए। देखो ये दोनों डिलीट हो गया, ठीक। तो ये बहुत ही वियर्ड है, बहुत ही अजीब है। अगर ये वाली बटन यहाँ पर जो बटन है एक्चुअल में ये सेम काम करती है, ये दोनों बटन सेम ही है, लेकिन यहाँ पे बहुत ही वियर्ड सा बिहेवियर आ रहा है, मैंने भी कभी ऐसा देखा नहीं था, ठीक। तो ये आप भी मुझे समझाइए, आप किसी की हेल्प लीजिए, अपने सीनियर की हेल्प। मैं भी अपने सीनियर से पूछूंगा ऐसा क्यों हो रहा है। अगर आ, अगर देखते हैं अगर कुछ सोल्यूशन मिलता है तो मैं एक वीडियो बना के बता दूंगा कि ये ऐसा क्यों हो रहा था, ठीक। लेकिन आपको अगर पता चलता है तो कमेंट करके बताइए क्यों हो रहा है, आप एक्सप्लेन करिए। आप मुझसे बात भी कर सकते हैं मेरे सोशल मीडिया पे सीधा कनेक्ट करके आप बताइए मुझे ये क्यों हो रहा है। तो डेवलपमेंट में आप कितने भी आगे चले जाएंगे, कितने भी सीनियर हो जाएंगे, कभी ना कभी ऐसी प्रॉब्लम आ जाएगी जो कि बहुत ही वियर्ड रहेगी, ठीक। एक बार होगी, एक बार नहीं होगी, इसको रिप्लिकेट ही नहीं कर पाओगे तुम, ठीक। तो आ, तो यहाँ पर वही हो रहा है मेरे साथ, ठीक। कितना भी तुम सीख लोगे कहीं ना कहीं तुम्हें दिक्कत आ जाएगी। तो आ, ये अगर सॉल्व होता है अच्छी बात है, अगर समझ आता है सोल्यूशन होता है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं होता है तो कोई बात नहीं, इसको छोड़ दो। आ, मैं देखूंगा अगर सोल्यूशन कुछ निकलता है तो बताऊंगा। आ, और उसके अलावा ये नॉर्मल प्रॉब्लम्स हैं, इनको सॉल्व करो, ठीक। तो ये मैंने बगी कोड लिखा था, ये एक्चुअल में बगी कोड बन गया, ठीक, जो कि मुझसे खुद से नहीं सॉल्व हो रहा है। अजीब सी बात है, मैंने बहुत नॉर्मल सा कोड लिखा था, इसमें कुछ भी मैंने ट्रिकी नहीं लिखा है, ठीक। एक बार लिखने पे दोनों डिलीट हो रहा है। तो देखो ट्राई करो, इसको होता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आ, ये सारे जो नॉर्मल प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे इसको सॉल्व करो और फिर मास्टर करो debugging को। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।